Welcome back digital Wits, मैं आपका आशुतोष सर। आज जो हम लोग पोएट्री पढ़ने जा रहे हैं वो है Break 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 by Alfred Lord Tennyson. छोटी सी पोएट्री होगी, लेकिन इस पोएट्री में काफ़ी ज़्यादा जो है डिटेलिंग है, काफ़ी ज़्यादा जो है लिटरेरी डिवाइसेस है और मॉर्नफुल पोएम है। इसको कई स्कॉलर्स ने एलिजी भी बोला हुआ है। कई चीज़ों के, कई सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, चाहे तो आपका एग्जाम में ये पोएट्री में आ रहा हो, मतलब कि एमसीक्यू में आ रहा हो, चाहे आपका थ्योरी में आ रहा हो। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको इस पर्टिकुलर पोएट्री से किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी और साथ ही साथ आप पोएट्री पढ़ना भी सीख जाएंगे, that's guarantee. क्योंकि हम ये नहीं बताते कि इसमें इस लाइन का मतलब ये है, इस लाइन का मतलब ये है, हम उसका मतलब ये भी बताएंगे इस लाइन का मतलब ये क्यों है, ठीक है। सबसे पहले आपको स्क्रीन पर जो दिख रहा है ये आपका Whatsapp ग्रुप है, इस पर आप ऐड हो सकते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज के बच्चे ऐड हुए हैं और चाहे गर्ल हो या बॉय, उसमें वहाँ पे आपको पूरी फुल प्राइवेसी मिलती है, कोई भी आपको किसी तरीके से नंबर शेयर नहीं होता है, ठीक है। तो आप Whatsapp दिख रहा है, नंबर दिख रहा है आपको, आप मैसेज कर सकते हैं और इस ग्रुप में ऐड हो सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक। सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिलती रहती है। दूसरी चीज़ जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है स्क्रीनशॉट, ये हमारे ऐप के है। ऐप को इंस्टॉल करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिख रहा होगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे जो है क्लिक करके, एंड्रॉयड ऐप है, आईफोन यूजर वालों के लिए नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपको जैसे इंस्टॉल करेंगे आपको ये पहला इंटरफेस दिखेगा और लेफ्ट या राइट कॉर्नर पे आपको साइन अप दिख रहा होगा। साइन अप पे क्लिक करके अपना नेम, जीमेल आईडी और मोबाइल नंबर एंटर करिएगा। मोबाइल नंबर प्लस नाइन वन मत लगाइएगा, केवल मोबाइल नंबर टेन डिजिट का ही आप एंटर करिएगा। दूसरी चीज़ जो है आपको ध्यान रखने वाली, हमारा ऐप तभी सही से काम करेगा जब आपके मोबाइल में डार्क मोड और जो है सेविंग मोड ऑफ हो, ऑन मत रखिएगा, ठीक है। अदरवाइज जो है, क्योंकि हमने ब्लैक इंटरफेस बनवाया है तो ऑलरेडी आप जो है डार्क मोड कर देंगे तो वो और जो है ब्लैक हो जाता है, तो सही से काम नहीं करता, ठीक। उसके बाद जो आपको थर्ड ऑप्शन दिख रहा है, इसमें आप जो है क्लिक करेंगे ऊपर राइट कॉर्नर पे, तो आपको ये जो सर्च बटन दिख रहा है, सर्च बटन पे आप क्लिक करेंगे फ्री कोर्स, ठीक है। फ्री कोर्स की स्पेलिंग आपको पता ही होगी, F R double E space करेगा और C O R C O U R S E, free course आप जैसे इंटर करेंगे नीचे आपको फ्री कोर्स दिख जाएगा। उसमें इनरोल करके माई बैच में जाकर के, माई बैच आपको दिख रही होगी स्क्रीनशॉट, माई बैच में क्लिक करके आप नोट्स वाले सेक्शन में जाएंगे, ठीक है। माई बैच में क्लिक करेंगे फ्री कोर्स दिखेगा, फिर नोट्स वाले नोट्स वाले सेक्शन में जा करके आप अपनी पीडीएफ्स को वहाँ पे देख पाएंगे। अगर आप जो है allahabaduniversity से हैं तो आपका जो है फ्री कोर्स में एक हमने लगाई हुई है पाइट ब्यूटी, ठीक है, उसकी जाके आप नोट्स देख सकते हैं और आपके तीनों ही पेपर के नोट्स कंप्लीट हैं। आप ऐप इंस्टॉल करके वहाँ पे डायरेक्टली परचेज भी कर सकते हैं। सारे सारे पेपर की प्राइस वन नाइन्टी नाइन ही होती है, ठीक है। आ, मतलब आ, तीनों पेपर इंडिविजुअली आपको वन नाइन्टी नाइन के पड़ेंगे। आप चाहे Whatsapp पे मैसेज करके पे कर लीजिए और चाहे आप डायरेक्टली ऐप में जाके पे कर लीजिए, ठीक है। वहाँ पे ऐप में लिखा भी होगा क्या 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 है। सबसे अच्छा मैकबेथ बनाया है मैंने, ठीक है, उसके दस पीडीएफ लगाई हुई है, ठीक। बाकी आप Whatsapp मैसेज कर लीजिए, उसके बाद आराम से आप पे कर लीजिए, जरूरी नहीं कि आप जाके तुरंत ही पे कर लीजिए, पहले Whatsapp मैसेज कर लीजिए, ठीक है। कोई और यूनिवर्सिटी के बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपनी यूनिवर्सिटी को आप लिस्ट करवा लीजिए todayswits के ऐप में, ताकि आपकी भी यूनिवर्सिटी पे भी हम ध्यान दें, ठीक है। यहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटी होना ज़रूरी है, ठीक।
चलिए इस पोएट्री को आराम से पढ़ेंगे। हम, मुझे उम्मीद है कि आपने पोएट्री को जो है अपने कॉपी या पेन में कहीं पे आपने लिख लिया होगा, पेन से। नहीं लिखा है तो लिख लीजिए पहले, ठीक है, तभी आप आराम से इस पोएट्री इसको आप समझ पाएंगे इस वीडियो को। ये ऐसे जो है एग्जाम के एक दिन पहले या आधे घंटे पहले देखने वाली वीडियो नहीं है, टुडे Wits की वीडियो, आपको टाइम लगेगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखते हैं Break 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 कब लिखी गई थी। ये लिखी गई थी 1835 में। क्यों लिखी गई, इसके पीछे रीजन ये भाई साहब हैं, ठीक है। अभी बात करते हैं उनके बारे में। लिखने के बाद जो है 7 इयर्स तक इसको जो है अल्फ्रेड Lord Tennyson जी ने पब्लिश नहीं किया था। फिर जी मैंने क्यों बोला, because ये पोएट लॉरेट रह चुके हैं, थोड़ा रेस्पेक्ट देना पड़ेगा, ठीक। या सबसे लॉन्गेस्ट टाइम तक ये पोएट लॉरेट थे। 1842 में इन्होंने जो है इसको पब्लिश किया, पोएम, अ, उसको पब्लिश किया तो उन्होंने पोएम्स नाम के कलेक्शन में, जो कि जो है 2 वॉल्यूम का कलेक्शन था, ठीक है। और सेकेंड बुक में ये पब्लिश हुई थी। क्लियर हो गया यहाँ तक कि कब लिखी गई और कब पब्लिश हुई, ये तो क्लियर हो गया। वैसे लिखी क्यों गई थी ये, क्योंकि इनके एक फ्रेंड थे वो प्यारे प्यारे आर्थर हेनरी हेलम। इनका नाम आपको देखने को ऐसे मिलेगा ए एच एच, ऐसे करके ये आपको कहीं ना कहीं एब्रीवेट फॉर्म में देखने को मिल सकता है। तो उनका पूरा नाम क्या होगा, आर्थर हेनरी हेलम। ये इनके फ्रेंड थे, बहुत प्यारे प्यारे फ्रेंड थे, ये भी पोएट थे, ठीक है। तो इनकी जो है 15 सितंबर 1833 में, एक्चुअली ये बहुत ही किसी, अ, पर्टिकुलर बीमारी से जूझ पहले से रहे थे, लेकिन इस टाइम में क्या है किसी होटल में थे और अचानक से इनको जो है स्ट्रोक आ जाता है, ठीक है। कि क्यों आता है स्ट्रोक, उसके पीछे जो रीज़न बताया गया था वो अब उनकी जो ब्लड वेसल्स थी सेरिब्रम पार्ट में, वो यहाँ नहीं लिखा है, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि मैंने इनकी बायोग्राफी पढ़ी है। सेरिब्रम पार्ट में उनकी जो है जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो बस्ट कर जाती हैं, जिसकी वजह से इनकी सडनली डेथ हो जाती है एट the age of 22। यही सडनली डेथ जो है अल्फ्रेड Lord Tennyson को जो है कहीं ना कहीं अनएक्सेप्टेबल होती है और उसको लेके वो मॉर्नफुल रहते हैं, तकलीफ में रहते हैं, जिसकी वजह से उन्होंने ये पोएट्री लिखी। कब लिखी, 1835 में, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ दिख रही है ना इनकी, और यहाँ डेट ऑफ डाइट, तो ये 33 में इनकी डेथ हुई, 35 में उन्होंने लिखा। तो यहाँ कनेक्शन मिल गया आपको। चलिए ठीक, आगे पढ़ते हैं। अब देखिए इसको हम आगे पढ़ने जा रहे हैं तो पेंसिल उठा लीजिए, टेक्स्ट लिख लीजिए, अगर नहीं लिखा है तो। अगर लिखा होगा तब तो अच्छा है, तब तो वीडियो देखने का फायदा, अदरवाइज वीडियो बंद कर दीजिए, लिटरेटिव वीडियो मत देखिए क्योंकि हम लिखवाएंगे बहुत, ठीक है। लिटरेटिव वैसे ऐसे नहीं बता देंगे हम आपको, थोड़ा सा आप मुझसे पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा आपको अच्छे से पढ़ना होगा, ओके। पोएट्री लिख जरूर लीजिए, बार बार कह रहा हूँ इसलिए मैं। चलिए I hope आपने पोएट्री लिख ली होगी। तो सबसे पहले अल्फ्रेड Lord Tennyson ने स्टार्ट किया है रिपीटेटिव वर्ड से स्टार्ट किया है, और that repetitive word is a kind of bleak word. Bleak word मतलब what is the meaning of bleak? Bleak means in sense of कि kind of negative, break break break, ठीक है, तोड़ो तोड़ो तोड़ो। तो सही लग रहा है कि यार थोड़ा सा, अम, बुरा साउंड कर रहा है, Break Break Break, एक पोएट्री की स्टार्टिंग ऐसे कर रहे हैं। चलिए वो तो बात हो गई। इसमें क्या क्या चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं वो हम देखते हैं। पहले तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एलिट्रेशन, ठीक है, अलिट्रेशन लिख लीजिए, हम पेन टैब में लिख रहे हैं तो सही से लिख नहीं रहा होगा, ठीक है। अलिट्रेशन समझ में आ गया। अलिट्रेशन फिगर ऑफ स्पीच है, क्यों, क्यों? क्योंकि एक दो तीन भाई, तीन बार जो भाई साहब सेम ही वर्ड रिपीट हुआ है। अलिट्रेशन में दो टाइप्स होते हैं, ठीक है, वो उसमें से कौन सा होता है, एक डायकॉप होता है, ठीक है, और एक होता है आपका, आ, एक डायकॉप होता है, एक होता है एपिज़ोएक्सिस। अब देखो दोनों में फ़र्क क्या होता है। डायकॉप कहते हैं कि भाई हम जो है रिपीट होंगे तो बीच में एक दो वर्ड आ सकता है, जैसे कि मान लो यहाँ लिख देते हैं हम कि Break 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 की जगह होता Break विद Break, ये वर्ड होता, तो ये बीच में विद आ गया ना कंजक्शन, तो ये डायकॉप का हो जाएगा एग्जाम्पल, ठीक है, क्लियर हो गया। अब ये यहाँ पे विद है नहीं, कुछ कहीं कुछ है नहीं है ना, तो ये किसका एग्जाम्पल बनेगा, एपिज़ोएक्सिस का एग्जाम्पल बनेगा। चलिए लिख देते हैं, अच्छा उसकी spelling E P I Z E U X I X, epizeuxis. इसका मतलब होता है विदाउट इंटरवेंशन, बिना किसी इंटरवेंशन के रिपीट हुआ कोई पर्टिकुलर वर्ड, ठीक है, वर्ड होना चाहिए, वर्ड, लेटर नहीं, वर्ड, ठीक है। चलिए पहला फिगर ऑफ स्पीच हो गया आपका। यहाँ पे आ रहा है epizeuxis because of same word repeat हो रहा है विदाउट इंटरवेंशन। लिटरेरी डिवाइस बताई मैंने, उसके बाद और लिटरेरी डिवाइस देखते हैं हम आपकी, आ, कलर चेंज कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझ पाएंगे अब आप। ये देख रहे हैं यहाँ पे बी आर भाई साहब, ठीक, बी आर बी आर, ठीक है, ये बार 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 आया है। और ये क्या है, ये कॉन्सोनेंट है, क्या है, consonant, C O N consonant, N A N T, ठीक, कॉन्सोनेंट हो गया। कॉन्सोनेंट का रिपीटेशन यानी कॉन्सोनेंस कहलाता है, कॉन्सोनेंस फिगर ऑफ स्पीच। और उसके बाद फिर से हम थोड़ा सा कलर चेंज कर लें, ये यहाँ पे देख रहे हैं आप ई ए ई ए और ये रहा ई ए, ये क्या है, वॉवेल है। वॉवेल का रिपीटेशन क्या कहलाता है, एसोनेंस, ठीक, एस नहीं एसोनेंस <laughs> नहीं हमने ऐसे बोल दिया, लिखा नहीं था वो, एक्चुअली लिखते हुए बन नहीं रहा, ठीक है। सुनते भी थी सुन, सुनने में ध्यान दें, वैसे स्पेलिंग तो लिख ही लेंगे, allahabaduniversity से आप लोग हैं, इतना तो लिखना आता ही होगा, ठीक है। एसोनेंस हो गया यानी कि वॉवेल्स का रिपीटेशन, ठीक, और कॉन्सोनेंट हो गया, कॉन्सोनेंस हो गया कॉन्सोनेंट का रिपीटेशन। ये तीन चीज तो हमने आपको पहली लाइन में बता दी, ठीक है। Break Break Break, तोड़ो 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 हिंदी में हो गया, लेकिन यहाँ पे जो तोड़ो वर्ड है, काइंड ऑफ not तोड़ो, is just like, और तेजी से स्पीड में इन पत्थरों में स्टक करो, ठीक है, तो काइंड ऑफ है इस तरीके से। On thy cold grey stones O sea, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है, भाई साहब जो है सी से बातचीत कर रहे हैं तो सी को पर्सोनिफाइड कर दिया, हालांकि सी का यहाँ पे डायरेक्टली कोई डायलॉग नहीं है, कोई सी कोई रिपीट करके नहीं कुछ बोल रही है, बोल रहा है इससे, बट इसने जिस तरीके से सी से बात की है, ये, तो ये सी को एक पर्सोनिफाइड वे में देख रहा है, ठीक, पोएट देख रहा है, ना कि सी का यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन है। तो सी अपने, अ, मतलब पोएट अपने डायलॉग में या पोएट अपने, अ, नज़रिए से सी को पर्सोनिफाई कर रहा है। यहाँ तक क्लियर हो गया। पर्सोनिफाई क्या होता है? मानवीकरण होता है, किसी निर्जीव चीज़ को सजीव करके बताना। ये यहाँ पे देख रहे हैं, ये पूरा ये जो तीन सिलेबल है, ठीक है, अगर आपको सिलेबल नहीं पता तो आपने पोएट्री को थोड़ा डिटेल में पढ़ना नहीं सीखा अभी तक, तो सिलेबल आपको पता होना चाहिए, सर्च कर लीजिएगा। ये तीन सिलेबल आपको यहाँ दिख रहे हैं, वन टू थ्री। इसमें जो है हम थोड़ा सा ले लेते हैं दूसरा कलर, देखिए थोड़ा टाइम लगेगा, वीडियो लंबी जाएगी, ठीक है। आ, ये जो रहेगा ऑन दाई कोल्ड, ये स्ट्रेस भाई साहब हैं और ये अनस्ट्रेस्ड हैं। तो अनस्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड, ये किसका फॉर्म होता है, किस कौन सी मीटर का होता है? अनस्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड, स्ट्रेस्ड, ये होता है आपका anapest, A N A P E S, Google कर लीजिएगा, ठीक है। एनापेस्ट मीटर में ये लिखा हुआ है, मेट्रिकल फीट क्या है इसकी, एनापेस्ट है। ग्रे स्टोन्स, ये आपका जो है स्ट्रेस्ड है, ओ सी, सी आपका स्ट्रेस्ड है, ठीक है। इसको पढ़ेंगे कैसे, break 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 on thy cold grey stones O sea, ऐसे पढ़ेंगे, ठीक है। एक्चुअली पहली दो लाइन में एक्चुअली क्या कह रहे हैं पोएट हमारे, पोएट ये कह रहे हैं कि सी को देखते हुए, इनको देखते हुए कह रहे हैं कि मान लीजिए ये पत्थर है, ठीक है, है ना, और ये जो है समुद्र की लहरें हैं, ऐसे बड़ी अच्छी लहरें बना भी रहे हैं वैसे तो, तो ये क्या हो रही है, बार बार इस पर स्टक कर रही हैं, ठीक है। तो ये जो है टूट रहे होंगे, ठीक है, स्टक करने से टूटेंगे क्योंकि कॉमन सी बात है, सी शोर एरिया है, ठीक, सी शोर समझा समुद्र किनारा, ठीक, वहाँ पे जो पत्थर पड़े हुए हैं उस पर ये लहरें टकरा रही हैं बहुत तेज़ी से, लेकिन इससे पत्थर में टूटना थोड़ा बहुत या आवाज़ हो सकती है स्प्लैश की, ठीक। इससे जो है पोएट इसको इतना ध्यान से क्यों देख रहा है, पोएट बड़ा फ्री है हमारा, है कोई काम धाम नहीं पोएट के पास। हाँ, तो पोएट हमारा काम धाम क्यों नहीं है, क्योंकि पोएट अभी ग्रीफ से निकल रहा है ना, यहाँ देखो ग्रीफ 1833 में डेथ हुई, 1835 में लिख रहा है, दोस्त उसका था प्यारा प्यारा दोस्त, वो गया है, इसीलिए उसके जो ग्रीफ है, पेन है, सॉरो है। अब वो सॉरो, वो पेन एक्चुअली क्या होता है, जब हमें तकलीफ होती है ना, है ना, ब्रेकअप का एग्जाम्पल ले लेते हैं या फिर फैमिली प्रॉब्लम ले लेते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम नेचर में साइड करते हैं, कहीं गमला देखने लगेंगे, कहीं फूल देखने लगेंगे, है ना। तो हम जब नेचुरलिस्टिक होते हैं तब यानी कि हमारे अंदर कोई ना कोई पेन है, वरना हम नेचर के पास जल्दी नहीं जाते, ठीक। उसी पेन और ग्रीफ को लेकर के पोएट कहाँ पहुंच गया है, सी शोर में। कहाँ पहुंच गया है, सी शोर। सी शोर इसका जो है क्या है, सेटिंग है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। सी शोर मतलब कि समुद्र के किनारे वाला हिस्सा, ये इसकी सेटिंग है। ओके, यहाँ तक समझ में आ गया आपको। चलिए थोड़ा सा हम जो है अपनी जो बहुत प्यारी प्यारी ड्राइंग को गायब कर दें। <laughs> ठीक, चलिए ड्राइंग गायब कर दी मैंने। ओके, आगे पढ़ते हैं।
आ, ओके, दो लाइन हो गई हमारी, ठीक है। वैसे स्टोन हमारे किस कलर के हैं? ग्रे कलर के हैं। एमसीक्यू क्वेश्चन होगा तो आपको ये पता होना चाहिए ग्रे कलर के हमारे स्टोन है, ठीक है। स्टोन यानी पत्थर, ओके। और ये ओ सी, जैसे ये ओ क्या है, यहाँ पे भी एक फिगर ऑफ स्पीच हम पढ़ सकते हैं। ये यहाँ पे है apostrophe, A P O S T R O P H E, ये भी एक फिगर ऑफ स्पीच है। इस फिगर ऑफ स्पीच में क्या होता है, आप किसी को एड्रेस करते हैं, क्या करते हैं, एड्रेस करते हैं, ठीक है, या फिर एड्रेसिंग कर लेते हैं। रुको जरा उसको, आप एड्रेसिंग कर रहे हैं किसको, एड्रेसिंग कर रहे हैं आप टू the सी को। क्लियर हो गया है। तो यहाँ पे कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है, एपोस्ट्रोफी। आपने सुना होगा कि सोहन्स का बैग, तो क्या लिखेंगे, सोहन्स बैग। तो ये क्या है, ये क्या है, ये एपोस्ट्रोफी एस कहलाता है ना, पढ़ा आपने। तो इसी को ओ बोल कर क्या कर रहे हैं हमारे पोएट जो है एपोस्ट्रोफी कर रहे हैं, उसको एड्रेस कर रहे हैं। क्लियर हो गया यहाँ तक। चलिए कलर चेंज कर लेते हैं। हम्म, नेक्स्ट दो लाइन यहाँ हमारी देखते हैं। एंड I would, जैसे हमें यहाँ पे क्लियर नहीं हुआ है कि ये पोएट इतना फ्री क्यों है और इतना दुखी क्यों लग रहा है, थोड़ा बहुत दुखी लग रहा है मुझे तो। And I would that my tongue could utter, okay, I would यानी कि कैपेसिटी नहीं है, वुड can नहीं लगा, कुड नहीं लगा, वुड काश मैं कर पाता, that my tongue could utter, कुछ बोलने की इच्छा लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं। क्या है, the thoughts that arise in me, कुछ ऐसे विचार हैं, थॉट्स हैं जो उनके अंदर हैं, काश वो उसको बोल पाते। ये एक तरीके की इंटरनल ग्रीफ है, पेन है, ठीक है। इस पेन और ग्रीफ की वजह से वो वहाँ सी शोर में बैठे बैठे क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं नेचर्स, नेचर्स के साइट्स को देख रहे हैं, इमेजरी को देख रहे हैं, ठीक है। इस दो लाइन से हमें एक चीज़ तो क्लियर होती है कि कहीं ना कहीं स्पीकर जो हमारा, जो हमारा पोएट है वो, वो इमोशनल, इंटरनल इमोशनल पेन से, लिख लीजिए आपने टेक्स्ट में इंटरनल, ठीक है, इमोशनल पेन, कुछ तो है उसके अंदर, ठीक है। हालांकि हमें पता है because हमने आपको बता दिया वो दोस्त का वो, वो डेथ की वजह से, अगर ना पता होता तो हम इसे ही ऐसे ही पढ़ेंगे कि हमें पता नहीं है एक्चुअली, because poetry में कहीं लिखा नहीं है। तो कोई तो एक इंटरनल पेन है जिससे पोएट सफ़र कर रहा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ साफ साफ लिखा है and I would that my tongue could utter the and the thought that arise in me, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। वैसे एनापेस्ट अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ दोबारा दिखा सकता हूँ, ठीक है। ये देखिए and I would that my tongue, ठीक है, और कुड अटर, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है कुड अटर का, इसको हम आ, थोड़ा सा अगर आप उसका एक्सप्लेन करें तो इसको हम ऐसे करेंगे एक्सप्लेन, ठीक है। ये थ्री सिलेबल्स हो गए आपके, पहला सिलेबल ये हो गया, दूसरा सिलेबल ये हो गया, तीसरा ये हो गया, क्लियर हो गया। तो इस, इस, इस वाले को क्या कहते हैं, because यहाँ पे स्ट्रेस लेवल कौन सा है, कलर चेंज कर लेते हैं हम, इसमें जो है स्ट्रेस लेवल आपका ये वाला हो जाएगा, ठीक। ये अनस्ट्रेस्ड है, ये अनस्ट्रेस्ड है और ये वाला स्ट्रेस्ड है, ठीक है। यहाँ पे क्या था, ये unstressed, unstressed, stressed, and I would that my tongue could utter. Clear हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पे ये वाले पे कौन सा फिगर वो हमारा जो है, अम, फॉर्म ऑफ मीटर काम करेगा, ये लिख लीजिए, ये हम आपको बता देते हैं, आपने सुना नहीं होगा ध्यान से इसको, कभी शायद किसी ने बताया हो। इसको बोलेंगे एम्फीब्रैक। क्या बोलेंगे? Amphibrach, A M P H I B R A C H, amphibrach. Okay, जिसमें क्या होता है, एक लॉन्ग स्ट्रेस लेवल दो अनस्ट्रेस लेवल के बीच में होता है। क्लियर हो गया यहाँ पे। अगर आपको सिलेबस समझ में नहीं आता है ना स्टूडेंट, तो फिर आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए कि how, how to find syllables या how to find syllables, ठीक है, one what is syllables and what is unstressed and unstressed syllables. इसको अगर आप सही से समझ जाएंगे तो आप समझ पाएंगे मैं यहाँ पे क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए, इतना समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पे क्या, and I would that my tongue could utter the thought that arise in me. अब कौन से ऐसे विचार हैं जिसको जो है पोएट अटर नहीं कर पा रहा है, मुझसे बोल नहीं पा रहा है, ठीक, वो अभी हमें क्लियर नहीं है because यहाँ पे लिखा नहीं है, ठीक है। बट हमें एक इंटरनल इमोशनल पेन की इंफॉर्मेशन मिली है और incapability of sharing that thoughts, ठीक है, वो पोएट बोल भी नहीं पा रहा है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। एक चीज़ हम यहाँ पे लिख सकते हैं, वो क्या है कि सी जो है किस में स्टक कर रहे हैं, स्टोन में, ठीक है, यानी कि जो ग्रे स्टोन है हमारा उसमें स्टक कर रहे हैं, उसमें लड़ रहे हैं। सी वेव्स कह रहे हैं, सी नहीं कहेंगे, सी वेव्स ज़्यादा बेटर रहेगा ना। और एक थॉट्स की वेव्स चल रही है, विचारों की भी वेव्स चल रही है, और वो किस में स्टक कर रही है, पोएट के अपने इमोशंस पे स्टक कर रही हैं। ये तो क्लियर हो गया आपको। ये दो प्रॉब्लम हमें इन दो लाइंस में देखने को मिली है, जो कि फर्स्ट स्टैंजा था हमारा इस वाले में। यहाँ पे सी की जो वेव्स हैं वो ग्रे स्टोन पे स्टक कर रही हैं, और लास्ट की इन दो लाइनों में जो थॉट वेव्स हैं वो इमोशंस यानी पोएट्स के अपने इमोशंस पे स्टक कर रही हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए अच्छी बात है, आगे चलते हैं हम अपनी ड्राइंग से आगे बढ़ते हुए। O well for the fisherman's boy that he shouts with his sisters at play. Okay, O well for the sailor's lad that he sings in his boat on the bay. Okay, यहाँ तो हमें कुछ, अच्छा ये हमने राइमिंग स्कीम पे बात नहीं की, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, एक राइमिंग स्कीम देखते हैं यहाँ पे क्या मिल रही है हमें। Break से कोई राइमिंग स्कीम नहीं मिल रही है, बट सी से राइमिंग स्कीम मिल रही है, सी मी, यानी कि एक स्टैंजा में हमें अल्टरनेट राइमिंग स्कीम देखने को मिल रही है, सी एंड मी। और हमें क्या मिल रहा है सेकेंड स्टैंजा में देखने को मिल रहा है हमें यहाँ पे बॉय, नहीं बॉय का नहीं मिल रहा है ना, हमें मिल रहा है प्ले का, ये यहाँ पे प्ले बे, ठीक। तो ये एक्चुअली एक और चीज़ शो कर रहा है, अभी बता देता हूँ मैं आपको। अल्टरनेट राइमिंग स्कीम, जैसे कि, अ, इसकी राइमिंग स्कीम इससे मैच कर जाती है, इसकी राइमिंग स्कीम इससे मैच कर जाती है। अगर ऐसा होता कि इसकी जो है इससे मैच करती, इसकी जो है इससे मैच, तो इसको हम बोलते हैं कि परफेक्ट जो है राइमिंग स्कीम इसकी है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, जिसकी वजह से क्या होगा कि हम ये कह सकते हैं कि पोएट जो है, अ, एक्चुअली वो डिफाइन नहीं कर पा रहा है कि किस तरह के थॉट प्रोसेस में वो अपने आप को रखे। राइमिंग स्कीम एक तरीके से क्या होती है, जब हम बोलते हैं तो वो जो है प्लेजरेबल साउंड करती है। जैसे कि यहाँ देखिए, a well for the fisherman's boy that he shouts with his sisters at play, O well for the sailor's lad that he sings in his boat on the bay. अब देखिए इन दोनों को हम मिला के पढ़ते हैं, that he shouts with his sisters at play, that he sings in his bo-, boat on the bay. अब देखिए प्ले और बे का मैच होने की वजह से वो बोलने में अच्छा लग रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बॉय और लैड का मैच ना होने की वजह से वो बीच में डिस्टर्ब कर रहा है। इसी को ही बोलेंगे कॉन्टिन्यूस फ्लो ऑफ इमोशन, जिसकी वजह से पोएट कहीं ना कहीं ग्रीफ पे होने की वजह से अपने आप को स्टेबल नहीं पा रहा है, ठीक है। ये समझ में आया आपको? ये मैंने आपको बहुत डिटेल वाली चीज बता दी, डीपली चीज बता दी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो थोड़ा ड्राइंग खत्म करें तब तो हम लिखेंगे। <laughs> चलिए बैक कर लेते हैं। ओके, इतना काफ़ी है। अ, हम्म, O well for the fisherman's boy. वैसे यहाँ ये जो वेल लिखा हुआ है ना, ये थोड़ा सा आयरोनिकल ही है। कैसे है देखिए, समझते हैं। अभी हम इन दोनों को बाहर निकाल लेते हैं। ये यहाँ पे आयरोनिकल है, ठीक है, व्यंग्यात्मक है। कैसे? क्योंकि जो फिशर्समैन्स के बॉय की जो ये खुशी है प्ले करने की अपनी बहन के साथ, चाहे वो शाउट्स करने की, ठीक है, मतलब कि बहन के साथ वो खेल रहा है चिल्ला विल्ला के जो भी जैसे भी, इस खुशी में, इस हैप्पीनेस में, ये जो इसकी हैप्पीनेस है, इस हैप्पीनेस का पोएट के ऊपर किसी भी तरीके से पोएट्स के ग्रीफ पे किसी भी तरीके क्या नहीं हो रहा है, इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा, उसका, उसका खुद का अपना कोई दर्द कम नहीं हो रहा है। इसीलिए वो बोल रहा है O well for the fisherman's boy, ये फिशरमैन्स के बॉय के लिए अच्छा है कि वो अपनी बहन के साथ खेल सकता है, उस पर शाउट कर सकता है, या फिर ये sailor's lad that he sings in his boat on the bay. Sailor's lad, lad क्या होता है, एक तरह से यंग मैन होता है, ठीक है, बीस पच्चीस साल वाले जो यंग मैन होते हैं उनको यंग मैन या बॉय, ठीक है, यंग मैन के लिए लैड होता है। तो ये सेलर्स लैड यानी कि जो सेलर है उसके लिए अच्छा है कि वो सिंग कर पा रहा है बोट में ऑन, ऑन the बे। बे क्या हो गया, एक तरीके से खाड़ी को बोलते हैं, बे ऑफ बंगाल सुना होगा ना, तो खाड़ी को बोलते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ हमें मिल रही है, ठीक है, वैसे बताऊं मज़ा आ जाएगा आपको। कोई चीज़, कोई पर्सन है जो बे में सिंग कर पा रहा है, क्या कर पा रहा है, सिंग कर पा रहा है। सिंगिंग के लिए काम स्टेट का होना ज़रूरी है, ठीक है, आर you clear? Singing के लिए काम स्टेट का होना ज़रूरी है दोनों, दोनों पर्सन के लिए, सेलर के लिए भी और किसके लिए भी, वाटर के लिए भी। और वो वाटर एक्चुअली है किसका, सी का। और यही सेम सी फर्स्ट स्टैंजा में क्या कर रहा था, यही सेम सी फर्स्ट स्टैंजा में Break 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 कर रहा है पोएट के आई साइड से ग्रे स्टोन्स पे। यहाँ पे सी का हसलिंग दिखाया गया है, ठीक है, यानी मूवमेंट दिखाया गया, बस्टिंग मूवमेंट दिखाया गया है। और यही नीचे सी का जो है क्या दिखाया गया है, बहुत ही काम मूवमेंट दिखाया गया है, सेम ही सी का, ठीक है। तो पोएट जो है यहाँ पे ये साफ-साफ कह रहा है कि सेलर्स का सिंगिंग करना उसके अपने मूड पे कोई भी अच्छा एंजॉयमेंट नहीं दे रहा है। हालांकि सेलिब्रेशन दिख तो रहा है हमें सेकंड स्टैंजा में, सेकंड स्टैंजा में हमें सेलिब्रेशन दिख रहा है, बट उस सेलिब्रेशन को पोएट नहीं एंजॉय कर पा रहा है, पोएट कांट एंजॉय here, ठीक है। ये समझ में आ गया, यहाँ तक क्लियर हो गया? कोई कंफ्यूजन हो तो बताइएगा, वैसे होनी तो नहीं चाहिए, मैंने वर्ड की मीनिंग भी बताई है, साथ ही साथ जो है आपको उसका लिटरल मीनिंग भी साथ साथ में समझाते हुए बताया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टैंजा देखते हैं, इसके नीचे वाला, and stately ships go on, ठीक है। अब स्टेटली शिप्स क्या होता है, स्टेटली मतलब हो गया ह्यूज, बड़े बड़े, ह्यूज शिप्स गो ऑन, बड़े बड़े जो शिप्स हैं, ठीक, बड़े बड़े जो शिप्स हैं वो गो ऑन, कहाँ जा रहे हैं पता नहीं, लेकिन गो ऑन जा रहे हैं। वो पोएट यहाँ खड़ा है और वो जो शिप्स हैं वो उससे अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, यानी कि अपार्ट हो रहे हैं, फॉर अवे हो रहे हैं, अवे हो रहे हैं। <laughs> मीनिंग सबका एक ही है। कुल मिला करके पोएट से दूर जा रहे हैं बेचारा पोएट यहाँ फिर भी अकेला, लोनलीनेस वाली फीलिंग है यहाँ पे, ठीक है, बिछड़ गया है, ठीक है। क्या समझ में आ रहा है? शिप्स यानी कि शिप्स का पोएट से दूर जाना, ये पोएट क्यों महसूस कर रहा है? पोएट अपने आप को लॉन्गिंगनेस कर रहा है एक तरीके से, वो जो है उन यादों में है जिस यादों का प्रेजेंट में कोई साथ नहीं है, यानी कि उसके दोस्त के जाने का, ठीक है। तो वो शिप्स को कह रहा है कि and the stately ships go on, वो जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? To their haven under the hill. ये हेवन वो स्वर्ग वाला हेवन नहीं है, उसकी स्पेलिंग अलग होती है, इसकी स्पेलिंग अलग है। इसका मतलब क्या होगा, एक तरीके से सेफ प्लेस, ठीक। जिस तरीके से लिखा है वैसे तो उसका मतलब हेवन ही वाला साउंड कर रहा है, लेकिन स्पेलिंग अलग ही है, तो इसीलिए अब ये जो शिप्स हैं ये जा रहे हैं अंडर the हिल, ये हिल होंगे वहाँ पे, उस हिल में नीचे से होते हुए वो सेफ प्लेस जा रहे हैं। हालांकि हेवन का यहाँ पे मतलब पोर्ट भी होता है, यानी कि जो भी उसका पोर्ट होगा, जो भी उसका जो है बंदरगाह हिंदी में बोल सकते हैं, वो वहाँ जा रहे हैं। लेकिन यहाँ जिस तरीके से लिखा है अंडर the hill, problem से होते हुए भी वो जो है सेफ प्लेस पे जा पा रहे हैं। बट पोएट तो हमारा यहाँ खड़ा है, पोएट तो कहीं नहीं जा रहा हमारा, वो तो पेन में है, प्रॉब्लम में है, ठीक है, ग्रीफ में है, पोएट को अच्छा नहीं लग रहा, ठीक। तो क्या कह रहा है वो, बट, उसका बट निकल गया यहाँ पे, क्या मतलब, लेकिन मैं, oh for the touch of vanished hand, भैया ऐसे हैंड जो वैनिश्ड हो चुके हैं, अब हाथ गायब हो चुके हैं, ऐसा क्या मतलब है? वो हाथ जो कि अब पोएट के पास नहीं है, जिसे पोएट थाम नहीं सकता, पकड़ नहीं सकता, वो हाथ क्या हो गए हैं, वैनिश्ड हो गए हैं। वैनिश्ड का अगर यहाँ पे मतलब समझा जाए तो वैनिश्ड मतलब होता है गायब हो जाना। ऑल्सो यहाँ पे ये डेथ को सिंबल कर रहा है, ठीक है, बट वो डेथ जो है किसकी हुई है, पोएट के फ्रेंड की, तो वो जो हैंड है वो रियलिटी में नहीं है, बट कहाँ पे है, मेमोरी में है, पोएट की अपनी खुद की मेमोरी में है, उसी मेमोरी को वो रिकॉल कर रहा है, यानी दोबारा याद कर रहा है, ठीक। तो but oh for the touch of vanished hand, वो जो टच था, वो जो मेमोरी थी, चाहे वो हैप्पी मेमोरी जो जैसी मेमोरीज उसके फ्रेंड की, वो प्रेजेंट में नहीं है। And the second of and the and the sound of voice that is still, but क्या है उसके माइंड में, वो जो साउंड है ना उसके फ्रेंड के साथ में रहने की, या जो भी उसकी बातें हैं, हैप्पीनेस है, वो साउंड अब वॉइस बन गई है उसके उसके माइंड में इंटरनली रिपीट होती है किसी तरीके से, जो कि अभी भी उसके पास है, माइंड में है, रियलिटी में नहीं है, वो कहाँ पे, माइंड में है। ये एक और तरीका क्या हो गया, पोएट का अपना पेन हो गया। यहाँ तो समझ में आया, क्लियर हो गया। इसको मॉर्नफुल टोन लिख लीजिए, क्या लिख लीजिए, mournful tone, M O U R N F U L, mournful tone, दुख भरा, दुख भरा ये टोन हो गया, ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पे। वैसे अगर ध्यान से देखा जाए, थोड़ा ध्यान से देखने से पहले थोड़ा ड्राइंग कम करें अपनी हम। हाँ, वैनिश्ड हैंड और स्टेटली शिप्स ये दोनों सेम है, ठीक, क्यों? Because vanished hand है नहीं और स्टेटली शिप जो है एक, एक दूरी के बाद क्या होगा, पोएट यहाँ खड़ा होगा, है ना, पोएट यहाँ हमारा खड़ा है और वो शिप दूर जाती जाएगी हॉरिजॉन पे जा करके वो भी वैनिश्ड हो जाएगी, ठीक। तो ये दोनों सेम ही हैं, एक तरीके से दोनों सेम ही हैं जिस पे पोएट ने सिमिलैरिटी दिखाई है, ठीक है, ओके। जिस तरीके से वो स्टेटली शिप वैनिश हो जाएगा कुछ देर बाद अपनी सेफ जगह चला जाएगा, उसी तरीके से जो है जो हैंड जो उसको बहुत सेफ महसूस कर रहा था अब वो रियलिटी में नहीं है। But oh for the touch of vanished hand and the sound of the voice that is still, लेकिन क्या है उसके पास, वो साउंड है जो कि वॉइस बन चुकी है अब उसके अंदर। क्लियर हो गया यहाँ पे, मोर्नफुल ये भी है। अब आगे वापस से पोएट को याद आ गया क्या कि वो कहाँ पे खड़ा है, अच्छा सीशोर पे खड़ा है। Break Break Break, वापस आ गया वो फर्स्ट स्टैंजा में हमारे पास। Break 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 at the foot of thy grace thy cracks, foot क्या मतलब नीच, निचले हिस्से, निचले हिस्से में, ठीक है। क्रैक्स क्या होता है, ये जो है एक्चुअली फेस है, फेस ऑफ स्टोन्स, ठीक है, या फिर आपको पिक्चर दिख रही होगी, यानी उसके फेस वाले हिस्से में लड़ना, ठीक है। ओ सी फिर से बात कर रहा है सी से, ठीक है। And the tender grace of the day, and the tender grace of a day that is dead will never come back to me. Okay, ये देखिए यहाँ पे एक नई चीज़ क्या है, ये जो मान लेते हैं ये क्या है, हमारे पत्थर का फेस है यानी क्रैक्स, और ये हमारी लहरें हैं जो इस पर लड़ रही हैं, अभी लड़ रही थी, ठीक, ये लड़ रही हैं इस पर, लड़ने के बाद ये वापस स्टिल होकर के चली जाती हैं, न्यू वे बनाने वापस आती हैं लड़ने। तो ये जो रिपीटेशन है, वापस जाना और वापस आना, ये रिपीटेशन जो है पोएट के साथ नहीं है, मतलब पोएट के साथ जो उस मेमोरी का जो है रिपीटेशन नहीं है, because वो मेमोरी रिपीट नहीं हो सकती, वो वापस नहीं आ सकती, वो डेड हो गई हैं, वो कभी वापस अब नहीं आएँगी। लेकिन तुम लोग जो है, जो वेव्स हैं, सी वेव्स, वो इस पे टकरा करके कहाँ गया, इस पे टकरा करके वापस जा सकती हैं और फिर से वापस आ सकती हैं न्यू वेव्स के साथ, लेकिन वो उसके साथ नहीं है, ठीक है। इसको थोड़ा सा और क्लियरली समझे। देखिए यहाँ पे आ, इस वाली लाइन में एक तो मेरा कर्सर ही गायब हो जाता है। बट the tender grace, वो जो टेंडर यानी सॉफ्ट ग्रेस यानी beautiful of a day that is dead, जो ऐसे दिन थे वो तो अब ख़त्म हो गए, ठीक, मर गए, ख़त्म हो गए उसके दोस्त के साथ, वो अब यादें उसके साथ नहीं है। Will never come back to me, अब वो वापस दोबारा नहीं आएंगी मेरे पास, ठीक है। This is so painful, so grief, so sorrow here.
ओके, ये पूरा समझ में आया आपको? चलिए आई थिंक आपको यहाँ पे पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा जिस भी मैंने समझाया आपको, ठीक है। किसी भी तरह की कोई भी हेल्प अगर आपको चाहिए हो तो आप Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं। Whatsapp नंबर आपको दिख रहा होगा, Whatsapp पे जरूर मैसेज कर लीजिए, ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, वहाँ पे किसी भी तरह की प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं, कंपटीशन को लेकर जो किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है, अगर आपको इंग्लिश से संबंधित प्रॉब्लम है तो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Till then keep studying and keep watching this channel. Bye.